हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ असलाम रेकूंग वोईस फ अमेरिका वाश्टिंटन से मैं हूँ सारा जमान टानल्ड ट्रम्प को सदर मुन्तखिब हुए आज एक साल मकमल हो गया है पाकिसानी अमेरिकन्स क्या सोच रहे हैं इस बारे में हम आज बात करेंगे सब्सक्राइब करेंगे और मुखालफीन से वियू 360 में और क्या कुछ शामल है देखते हैं उसकी एक चलक अमरेकी सदर का पहला दौराइचीन जेरे बहस क्या होगा सल्देरब की सियासत में तहल का वाशिंग्टन क्या सोच रहा है और दुनिया का चक्कर लगाने वाले जर्मन सेया को पाकिस्तान कैसा लगा डानल्ड ट्रमब आज बतौर सदर चीन का पहली मरतबा दौरा कर रहे हैं दो रोजा दौरे के आगास पर उन्होंने चीनी सदर शी जिन पिंक के साथ बेजिंग का तारीखी हिस्सा फॉर्बिडन सिटी देखा इस मौके पर दोनों मुलकों की खवातीन अविल बेजिंग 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 बियरो के चीफ है बलाउ अ उन्होंज की ऑ्काहिए कि बेजिंग बेजिंग बेंगा别 ัमुस्साह चומजू मैं उइकारीर अर्ष्साने के टारे मिकीने केलowoरो फंधल्थ आले उसी हमाञाट तर्लेट ऑ्सकाहने आर्कि समय ये एली olurुड मैं आविट सुरिय इत्धीं टूरि translating हैं He is likely to press China to do more to reign in Pyongyang. He's in Seoul that China's Xi Jinping has been very, very helpful on North Korea. How helpful we will see soon. What that might mean is going to become clear over the next few days. All right. So, two questions. एक तजारत चीन और अमरीका के दर्मियान और दूसरा शमाली कोरिया का जो मसला है वो, उसके जहरी अजाएम. तो जहां तक तजारत की बात है, बड़े बड़े डील्स, आज 19 डील्स साइन हुए हैं, अमरीका और चीन के दर्मियान और अमरीकी जो कमपनीज हैं, वो चाती हैं कि उनको चीन की मंड़ी तक वो ही रसाही मिले, जो चाइनीज कमपनीज को अमेरिका में दी जा रही है, रेस में हमा में प्र cash हैं, आसनागी जोड़े बड़े ऍuperच करते हैं, वो चैनली में प्स Simone यहां तक सदर को वेलकम करने की बात थी तो बहुत ज्यादा लोग सड़कों पर नजर नहीं आये जहां उनका मोटर केट गुज़रा वहां पर भी आपने अपनी स्क्रीन पर भी देखा होगा के लोग रास्ते में नजर नहीं आप शामदेद केहने के लिए सड़कों पर लेकिन गुज़शता रोज हमने ये देखा कि जिनूबी कोरिया में बहुत बड़ी तादाद में बादला हो रहा है इरान के सदर हसन रुहानी ने कहा है कि ये हमला यमन में सौधी जारियत का नतीजा है इससे पहले सौधी वली आहिद मुहमद बिन सल्मान इसे इरान की तरफ से जंगी एकदाम कराद दे चुके हैं चब्किर इरान ने हमले में काईश आज़ादों और ए अपने अरद नेमल दिया है उनकी इंतजाम में इस मामले पर क्या कह रही है जी सारा यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की नुमाइंदा हैदर नौयट ने मंगल के रोज सहाफियों से बात करते हुए कहा है कि अमरीका चाहता है कि साओधी अरब के आला हुदेदारों और शाही खानदान के अफराद के खिलाफ कारवाई शफाफ और मुंसिफाना अंदाज में की जाए मज़ीद तफसिलात के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट दुनिया के अमीर तरीन अफराद में से एक बिन तलाल समीट शाही खानदान के दीगर अफराद वुजरा और कई सर्माया कारों की गिरफतारियों के बाइस सौधी अरब में होने वाली ड्रामाई तब्दिलियों से तमाम वस्ते इशिया में परिशानी की लहर दोड़ गई है ये सब लोग इस वक्त रियास के रिट्स काल्टन होटल में हिरासत में हैं जहां सदर ट्रम्प टूइट के जरीए इस क्रैक डाउन के लिए अपनी भरपूर हमायत का ऐलान कर चुग है एक ही महक में खारज अगर अद्देमल कुछ यूं है हम करप्ट औहदेदारों के खिलाफ कारवाई जारी रखने के लिए सौधी हकूमत की होसला अवजाई जारी रखेंगे और हमें उमीद है कि वो इसे शफाफ और मुंसिपाना तरीके से करेंगे क्या स्टेट डिपार्टमेंट इस सौधी क्रैकडाउन की हमायच से मुत्तफिक है तर्जमान ने ये सवाल वाइट हाउस से पूछने का मशवरा दिया तज्याकारों का ख्याल है कि सौधी अरब को इस वक्त बहुत से चालेंजिस का सामना है इनने बेल अगाम करप्शन से निमटने के इलावा अपने बड़े दुश्मन एरान का मकाबला करना शामिल है ये गिरिफतारियां बजाहर करप्शन के खिलाफ कारवाई का हिस्सा हैं लेकिन जिस बात पर लोगों को एतराज है वो इंतहाई हम लोगों की गिरिफतारिया है तसवर करें कि आप एक रोस सुबा को सोकर उठें और आपको पता चले कि बिल गेट्स ये वालन बाफिट को गिरिफतार करें तो इससे मुल्की माईशत पर क्या असर पड़ेगा क्या अमरीकी महक में खरजा इन गिरिफतारियों को खित्डे के इस तहकाम के लिए तश्वीशनाक समझता है मेरे ख्याल से सब जानते हैं कि इस खित्डे में अदम इस तहकाम के लिए जिमेदार कौन है और हम इरान की सरगर्मिया देख चुके हैं हम यमन के लिक्तों से वाकिफ हैं हम शाम में इंतशार प्हिलाने के लिए इरान का किपदार देख चुके हैं और दूसरे खित्ड़ों में भी इत्वार के रोज लबनान के वजीर आजम साद हरेरी के इस्तेफे के बाइस तद्जियकारों को फिक्र है कि ये खित्टे में इंतिशार का बाइस हो सकता है जहां पहले ही यमन की सुरतिहाल खराब है हादी का ख्याल है कि अगर सद्ड़ ट्रम्प का वस्तेशे को भी उसी तरह बदलने का ख्याल है जैसे उन्होंने अमरीका की सियासत को बदला है तो ये खेल खतरनाग भी हो सकता है सद्ड़ ट्रम्प ने तो अपनी ट्वीट में सौधी ओधेदारों की गिरफतारी की हमायत की है लेकिन नियूर्क टाइम्स में छपे एक आर्टिकल में अमेरिका की जाइंट टेक कमपनिस जैसे के आपल और ट्वीटर वगएरे को तनकीद का निशाना बनाया है क्योंकि इन कमपनिस में उन सौधी ओधेदारों की सरमाया कारी शामिल है जो इस वक्त हिरासत में है इस तनकीद का मकसद ये है कि इन कमपनिस की तरफ से इन गिरफतारियों के बारे में कोई रद्वी अमल ही आया है जी सारा और ट्विटर पर अब 140 नहीं बलके 280 गुरूफ तक का पैगाम लिखा जा सकेगा यानि अब आप हमसे मजीद आसानी से बात कर सकते हैं हमारा टुरर है और दुनिया भर से ताज़ा तरीन खबरों के लिए आये हमारी वेब साइट अर्दू वियोए डाट काम पर जहां आप के लिए बहुत सी दिल्चस्ट वीडियो और फीचर्स भी मौजूद है सदर टुर्म्ट के इंतखाब के एक साल बाद पाकिस्टाइनी अमेरिकंस कुछ को कहां देख रहे हैं इस पर हम बात करेंगे कुछी देर में पहले देखते हैं दुनिया के मुक्तलिक हिस्सा से मिलने वारी रूस ने शामे की मियाई हमलों के तहकीकात और मुतायन अक्वाम मुताहिदा के तहकीकाती कमिशन की मुदप में इजाफे के लिए अमरीकी करारदाद को मुस्तरत कर दिया है इतसे काबर गूस इसक्मिشन की टखिकाद की रिपोर्ट को मुस्टरत कर चुका है जिसने हमले का जिमीदार शामी सदर बशार असद को करार दिया गया था मियानमार की सरवरा अंसाल सुची का कहना है काप्वाम Śची का कहना है के निए मियनमार पर तनकीद से मियनमार और मुंगलादेश के दरमान दो तरफा मुझाराथ को शड़ी नुक्सान पहुं सकता है सेक्योर्टी कौंसल पीर के रोज मियनमार को रोहंगिया मसल्मानों पर फौजी ताकत के इस्तमाल और इंसानी हकूप की खिलाफ परवी पर शदीद तनकीद का निशाना बना चुकी है अमरीकी नाइब सदर माइक मेंस ने अफगान सदर अश्रफवणी से टेलिफून पर अफगानस्तान में सेक्योर्टी की सूरत रहल पर तबादला खयाल किया अमरीकी नाइब सदर ने अफगान रहनुमा से सदर टरम्प की जनोबी एशिया के लिए हिकमते अमली के अफगानिस्तान की डिपेंस और सक्योर्टी फोर्सिस के जजबे पर असरात पर गुफ्तगू की सदर डानल्ड टरम्प के इंतखाब को आज एक साल हो गया है वाशनिंटन पोस्ट और अबिसी नियूस के मुश्तरका पोल के मताबिक इस वक्त 69 फीसिद अमरीकी उनकी कारकरदगी से मायूस है जो किसी भी सदर के पहले नौमा की कमजोर तरीन रेटिंग है इस पर एक रिपोर्ट देखते हैं और फिर बात करेंगे कुछ पाकिस्टानी अमेरिकन से एक साल कबल इलेक्शन की रात डॉनल्ड टरम्प ने सदार्थी काम्याबी हासिल करके दुनिया को हैरान कर दिया अपनी हलव बर्दारी के दिन अपनी काम्याबी में अहम किरदार अदा करने वाले वर्किंग क्लास वोटर्स से एक एहद किया सियास्टान कुछ हाल हुएं लेकिन रोजगार और फैक्रियां बंद हो गएं लेकिन आज के बाद नहीं होगा तजिया कारों की राए में डॉनलर्ड अब अमरेकी सियासत में एक बड़ी तब्दीली का इशारा था मेरे ख्याल में रिपब्लिकन पार्टी के वन्यादी वोटर्स अब ट्रम्प के वोटर्स बन चुके हैं वो सदर्ड ट्रम्प को रोकने की किसी भी कोशिश को अपने उपर हमला समझते हैं एक बड़े एथिजाजी मुझाहरे और हलव बरदारी की तक्रीब के मजमे के साइस पर इखतिलाफ की शकल में ट्रम्प सदारत को शुर्णात का सामना करना पड़ा सदर्ड ट्रम्प की अब्तिदाई कामयाबियों में सुप्रीम कोट के जिस्टिस नील गोर्सच की कामयाब ताइनाती के लावा मईशत मबहतरी के एकदामात स्टॉक मार्किट की अच्छी कारकरतगी और इस्लामिक स्टेट के खिलाफ कामयाबियां भी शामल हैं लेकिन सदर्ड और इनके इतिहादियों की इस्तेमाल की आदत और शार्लिट्स विल वरजीनिया में परतशद मजाहरों के बाद उनके मतनाज़े बहानात से भी खासी कशीदगी पैदा हुई अमरीकियों की एक बड़ी एकसर यह तब यकीन रखती है कि सदर्ड डानल्ड ट्रम्प सही काम नहीं कर रहे और सदर के तोर पर उनकी कारकरदगी बैतर होने के बज़ाए नीचे जा रही है ताहम अमरीकी सदर की इलेक्शन स्टाइल की रिलीज और ट्वील के वोर्टर्स की हमायत को मजबूत रखा हुआ है जो कि इनकी मकबूलियत अब भी 35-38 फीसद है कांग्रिस में गालबिन अक्सरीत रखने के बावजूद रिपबलिकन पाटी के लिए इने खुलकर चैलेंज करना मुश्किल है लेकिन अमरीकी इन्तखाबात में रूसी मुदाखलत पर तश्वीश भी ट्रम्प की सदारस से मतालिक शकूक और शुभात का बाइस बनी है क्या वो इसे बदल सकते हैं? बिलकुल क्या वो दोबारा मुदाखल हो सकते हैं? बिलकुल लेकिन वो इसे अपने लिए मुश्किल बना रहे हैं डॉनल्ड ट्रम्प का इंतखाब अमरीकी सियासत का एक अहम मौड था लेकिन इसके अमरीका पर और बाकी की दुनिया पर असरात अभी तक एक जवाब तक जवाब तक जलब अपर हमारे साथ है इफ़ान मलिक जो कि देमोक्राटिक पार्टी के हामी और यूएस पाक फांडेशन के सदर हैं मैं आप से शुरू करना चाहूंगी आप प्रेजिनेंट ट्रम्प की और जब वो कैंड़ेट थे उनकी सपोर्टर थी नौ मा हो गए हैं उनको अपने आफिस में क्या जो एक्सपेक्टेशन आपकी थी वो पूरी हुई है जी बरकुल I think economy बहुत improve हो चुकी है मारकेट में हम तुभी देख रहे हैं उनका जो बिसनेस बैक्राउंड है वो इनका जो बिसनेस इंप्रूफ करने का था और जो economy फे फोकस है वाल स्रीट के रिटर्ण्स आर हायर देन एवर तो उस लिहास से I think he's doing very well American economy के लिहास से आप खुश है इर्फान मलिक आप ये बिताएए एक पाकिस्टानी अमेरिकन के तौर पे आप नौमाबाद खुद को कहां देख रहे हैं मैं इस चीज़ को ये दो एंगल से देखता हूँ तो पाकिस्टानी अमेरिकन के लिहास से अगर मैं देखूं तो हमारे लिए काफी मुश्किलात हुई है हेट क्राइम्स बढ़ गए हैं डिविशन्स विदिन अमेरिकन क्म्यूनिटी सोसाइटी बढ़ती जारी है मसाइल शुरू होगे हैं तो जो मुझे एरपोर्स पर मसाइल होते हैं या मेरे जो रेलिटिव्स पाकिस्तान में हैं उन्होंने अगर अमेरिका आना है किसी शादी पर ग्रेजुएटी को वीज़ा लेने के लिए मुश्किल होती जारी है जो हेट की इन्वार्मेंट शुरू हुई है और जो डिविजन सोसाइटी में पैदा हो रही है आपने अभी टरम्प साब की जो एक्सेटन स्पीच थी और इनागरेशन स्पीच थी दोलों में उन्होंने का था कि भी विल ब्रिंग अमेरिका तो हेट क्राइम्स के आप जो हेट स्पीच है उसको आप कह रहे हैं कि वो जादा है और पाकिस्तानी अमेरिकन के तोर पर लेकरे ते वो शार्लिट्स विल में अगस्त में जो वाकिया हुआ था उसकी थी जहांपे वाइट सुपरमिसिस्ट और उनके जो अपोनिंट्स थे उनके दर्म्यान तसादम हुआ सब आप ये बिताईए इस वक्त सदन पौवर्टी लॉज सेंटर जो के अमेरिका में सिविल लिबिटीज का एक इदारा है उसके नमबर्स के मताबिक 917 हेट ग्रूप्स काम कर रहे हैं अमेरिका में 101 उनमें से एंटी मुस्लिम हैं आपने भी इमिजिस देखे एक मुस्लिम अमेरिकन एक पाकिसानी अमेरिकन के तौर पर आपको लगता है क्या कि आप जो सदर है उनका रिस्पॉंस आपकी नजर में वो आपकी वो जादा बहुतर रिस्पॉंस दे सकते थे जिस तरह से वो एकदम से रहने की कोशिश कर रहे थे वो सही नहीं था आप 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 जब तक हम इनवाल नहीं होएंगे यहां कि प्लिटिकल क्रासस में वो कभी भी चेंज नहीं होएंगे अगर हमारे पास पॉलिटिकल पावर होएगी जैसे कि रिपॉबिकिन अभी कॉंग्रिस कंट्रोल करते हैं सेनट में भी हाउस में भी और वाइट हाउस को भी लेकिन दिरस हाड़ली नहीं पाकिस्तानी को इंपरूब करेंगे और इस्पेशली रिपॉबिकिन पारिज को इस फुब जो रिटरिक है जिस तरह के बियानात सामने आरे और जो महौल है मुलका उसमें आपको लगता है कि एक पाकिस्तानी अमेरिकन के तोर पे आपके लिए स्कोप है पॉलिटिक्स में जादा प्रॉमिनेंट होने इस पॉर्स आम लोग कि नोग कि नोग नोग कि बात की कि पाकिस्तानी अमेरिकन जादा एक्टिव पॉलिटिक्स में आगे क्या सदर को और उनकी पार्टी को अलग तोर पे देखना है चाहिए क्योंकि कुछ एक तरफ अगर वीकनेसे नजर आती है तो दूसरी तरफ पार्टी है जिसका प्लाटफॉर्म एक सदर की परसन पार्टी को एक नया रंग एक नई शकल दी है और आप देख भी रहे हैं कि एलेक्शन्स में कल भी वरजिनिया के इलेक्शन में और और जित्ते भी इलेक्शन्स हुएं जो लोग बिलकुल टरंप की जैसी बाते करते हैं नोट रिपबलिकन बिलकुल बल टरंप जैसी बाते करते हैं वो सक्सेस्फुल हो रहे हैं जो ओल्ड रिपबलिकन स्कूल ओफ थौर्ट था वो खतम होता जा रहा है और हमारी इन्वाल्मेंट होनी चाहिए बट ये कि हमारी इन्वाल्मेंट मुश्किल होती जा रही है अच्छा ये बिताईए, सदर ट्रम्प इस वक्त चाइना में हैं, इसे पहले भी वो फॉरेंट ट्रिप्स कर चुके हैं, सदर का नारा ये था, Make America Great Again, क्या आपको लग रहा है कि सदर इंटरनाशनल लेवल पे अमेरिका को दुबारा से अजीम बिनाने में कामयाब हो रहे हैं I think so, I mean America is much stronger than it was one year ago, हमारे पास strong leadership है, strong national security, defense policies, it's not, people can't take us for granted anymore, हम लोग उनको ज्यादा strong economy, like I said, national security, defense, जो उनकी top agendas थे Republican policies के, वो सब इंप्लिमेंट हैं जब अगर आप पोल्स देखें तो इंटरनाशनल तोरी कि अमेरिका का image पोल्स के मताबिक अच्छा नहीं हुआ और यहां domestically भी सदर को जब खासतर पर शालिट्स विल का वाक्या हुआ था, तो यही पोल्स का result सामने आया था, कि सदर डिवाइसिव रेटरिक है, उनका वो कि कोई मुल्क भी जो है, वो अमेरिका के साथ फुल सपोर्ट किसी चीज़ में देने को है, जो हमारे, बर स्ट्रॉंग ऐलाइस भी थे, फ्रांस, ब्रिटन, वो भी जो हैं, और उनके लोग भी जो हैं, वो अमेरिका को इतना इज़त से नहीं देखते हैं, तो आपके नज कि उसकी जो परफॉर्मेंस, एकॉनमी वाईज है, अवरिज अमेरिकांस को जो बेनेफिट सोने वाले हैं, अभी टैक्स रिफॉर्म से, और जो हमारी पॉलिसी, रिपॉबिकन पॉलिसी बन रहे हैं, मैं उससे बहुत खुश हूँ, और एंड होब के वो चुनियू तेंक यू वेरिमिच सबा, एमद और इर्फान मलिक, आप दोनों का बहुत शुक्रिया, और हमारे नाजरी ने देखा कि पाकस्ताइनी अमेरिकन सदर टरम्प के एक साथ इंतखाबी जो एनिवर्सिरी है, उसके मौके पे क्या सोच रहे हैं? क्रेड़िट और डेबिट कार्ड़ ने आजकल शौपिंग के लिए पैसे साथ ले जाने की जुरूरत तो बड़ी हद तक खत्म कर दी है, लेकिन बरतानिया में एक दुकान पर अब कार्ड़ भी नहीं, सिर्फ एक उंगली से पेमिंट की जा सकती है ये है फिंगो पे, इस टेकनालोजी के नाम और ये एक हाइटेक बायो मेट्रिक सिस्टम है जो इनसान की उंगलियों की रगों के नकशे से उसकी पहचान करता है एक शखसी उंगली के अंदर की रगों का मॉडल तयार करता है जिसे बैंक अकाउंट के साथ मुंसलिक कर दिया जाता है दुकान में लगी मशीन में उंगली रखें तो वो गहाग को वैसे ही पहचानती है जैसे क्रेडिट कार्ड मशीन कार्ड को और फटाफट पेमेंट हो जाती है इसे बिनाने वाली बिरतानवी कमपनी का कहना है कि दो लोगों की रगें एक जैसी हो इसका चांस साड़े तीन अरब में सिर्फ एक है दरख लगाने के लिए बांस की साइकल पर दुनिया घूमने वाला एक जर्मन से या पाकिस्तान आया वहां से अपने साइकल पर पूरी दुनिया घूमने अपनी साइकल का फ्रेम फुद त्यार किया मैं दुनिया भर में लोगों को देखना चाता था कि वो कैसे रहते हैं और मेरा एक मिशन है कि दुनिया भर को सरसब्सों शादाब और उर्ट सुकून बनाने के लिए 40,000 दुर्फ लगाओ जर्मनी से निकलने के बाद आस्ट्रिया, नियूजिलेंड, सल्वीनिया, क्रोशिया, सेरेपिया, तर्की, एरान और अब पाकिस्तान आया है अब अब मेरे पास जर्मनी में कुछ भी नहीं है सुआए मेरे, मेरी साइकल और मेरे बैग्स में पड़ी अशिया के लावा, मेरे पास और कुछ नहीं मेरे सामान में फ्लैट टायर्स, टेंट और स्लीपिंग बैग्स हैं, जिस में मैं आराम से सो सकता हूँ मेरे बैग्स में कोई बीज या दरख नहीं होता दुनिया भर में लोग दरख लगाते हैं मैं जहां जाता हूँ वहां मेरे मेजबान और मकामी अफराद से दरख्वास करता हूँ कि क्या कोई मेरे लिए चोटे बौदे खरीज़ जो मैं उगा सकूँ तो लोग मेरे साथ तावन करते हैं मैं पाकिस्तान में अब तक 31 दरख लगा चुता हूँ जब मेरे वालिद को मालूम हुआ कि मेरी सफनी लिस्क में पाकिस्तान भी शामिल है तो वो कहने लगे कि क्या तुम्हें मरना है लेकिन मुझे यहां आना था और मेरा पाकिस्तान का तजर्बा बहुत अच्छा रहा यहां लोग बहुत दिल्चस्टान भी मुझे देखते हैं पूँचते हैं आप कैसे हो कैसे रहते हो कहां से आये हो और बहुत से सवालाद क्योंके वो मेरी फिकर करते हैं मुल्तान, साइवाल, मिया, चन्नू, लाहौर में बहुत से लोगों ने मेरी मेजबानी की और मैंने ऐसी मेमान नवाजी कहीं नहीं देखी यहां के लोग बहुत पुरामन और दोस्तानी पसाइए मगरिबी मीडिया में पाकिस्तान को जैसे दिखाया जाता है यह उससे बिलकुल मुख्तिलिफ है और मैं यहां दोबारा जरूर आउंगा यह था आज का व्यू थ्री सिक्स्टी अपनी तजवीज आप हमें भेज सकते हैं फेस्बुक के जरीज़े फेस्बुक डाट काम स्लाश वी ओवे अर्दू पर और टुटर पर हमारा हैंडल है एट उर्दू वी ओवे इजाज़त दीजे खुदा हाफिज झाल